नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel chiniya classes पर। तो आज अपने बात करेंगे राजस्थान पटवार भर्ती से संबंधित। तो राजस्थान पटवार भर्ती परीक्षा में अस्थायी तौर पे सफल अभ्यर्थियों के लिए डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अर्थात दस्तावेज सत्यापन हेतु राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने official notification है वो जारी कर दिया गया है। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अर्थात दस्तावेज सत्यापन के लिए आपके पास कौन कौन से आवश्यक दस्तावेज होने चाहिए और इसके लिए संपूर्ण जो प्रोसेस है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की प्रोसेस है वो क्या रहने वाली है, तो संपूर्ण चर्चा अपने करने वाले हैं। बहुत ही उपयोगी वीडियो रहने वाली, तो वीडियो को एक बार शुरू से अंत तक पूरा देख ले ताकि इससे संबंधित जितने भी आपके डाउट है अच्छे से क्लियर हो सके और आपको बार बार किसी से ये ना पूछना पड़े कि इसके लिए ज़रूरी दस्तावेज क्या क्या लगेंगे। मैं शुरू से अंत तक बने रहें, वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक शेयर कर दें और यदि आप हमारे यूट्यूब चैनल chiniya Classes पर पहली बार पधार रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी अवश्य दबा दें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी और नवीनतम जो जानकारी हमारे चैनल के माध्यम से समय समय पर उपलब्ध होती रहे। तो शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो कि इसके लिए जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट है वो क्या क्या आपके पास होने चाहिए या क्या क्या इसके लिए ज़रूरत पड़ने वाली है। तो आप देख सकते हो राजस्थान सरकार राजस्व मंडल राजस्थान अजमेर के द्वारा नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया। दिनांक आप देख सकते हो 15 फरवरी 2022। तो इसमें कहा गया सीधी भर्ती पटवार प्रतियोगी परीक्षा 2021 में अस्थायी रूप से यानी कि प्रोविजनल जिन अभ्यर्थियों को सफल घोषित किया गया है अस्थायी रूप से चयनित अभ्यर्थी। विषय लिखा हुआ है सीधी भर्ती पटवार प्रतियोगी परीक्षा 2021 से आ, में चयनित अभ्यर्थियों के मूल प्रमाण पत्रों की जांच के संबंध में अर्थात डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के संबंध में नोटिफिकेशन है वो जारी किया गया है। फिर देखिए आगे इसमें क्या कहा गया है, उपरोक्त विषय अंतर्गत एवं प्रासंगिक पत्र दिनांक 10 फरवरी 2022 द्वारा सीधी भर्ती पटवार प्रतियोगी परीक्षा 2021 में अस्थायी रूप से चयनित पटवारी पद हेतु अभ्यर्थियों की सूची प्राप्त हुई है। उक्त सूची अनुसार मंडल द्वारा दिनांक 21 फरवरी 2022 से यानी कि ये डेट को ध्यान रख लेना, 21 फरवरी 2022 से लेकर के और 31 मार्च 2022 तक प्रातः साढ़े दस बजे से लेकर के और शाम पाँच बजे तक निम्न मूल दस्तावेजों के साथ अपनी दस्तावेजों का सत्यापन अर्थात डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन या पात्रता की जांच हेतु व्यक्तिगत यानी कि पर्सनली आपको खुद से उपस्थित होना होगा। संबंधित अभ्यर्थियों को इस संदर्भ में उपस्थित होने के लिए किसी भी प्रकार का किराया भत्ता आदि देय नहीं होगा, यानी कि ये आपको खुद से वहन करना पड़ेगा। इसमें अब बात करें तो पॉइंट नंबर फर्स्ट में इसमें कहा गया है कक्षा 10 का मूल प्रमाण पत्र जिसमें जन्म दिनांक अंकों व शब्दों में स्पष्ट रूप से अंकित हो। फिर अपने बात करें सेकंड पॉइंट में कहा गया कक्षा 10 से स्नातक यानी कि ग्रेजुएशन रिक्वायरमेंट क्या थी पटवारी के लिए, आपकी स्नातक डिग्री होनी चाहिए। तो इसमें कहा गया कक्षा 10 से लेकर के और स्नातक की परीक्षा की जो मूल अंक तालिका है वो आपके पास होनी चाहिए। स्नातक की डिग्री यानी कि आपके पास जो ग्रेजुएशन की डिग्री है वो, या जो उसका प्रोविजनल प्रमाण पत्र है या जो सर्टिफिकेट है फाइनल ईयर का वो आपके पास होना चाहिए। फिर देखिए आगे इसमें क्या कहा गया है, पॉइंट नंबर नेक्स्ट में कहा गया इसमें मूल निवास प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, आवेदक का पहचान पत्र आइडेंटिटी कार्ड। यदि आवेदक का चयन उत्कृष्ट खिलाड़ी के कारण हुआ है, क्योंकि इसमें जो उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए दो प्रतिशत सीट रिजर्व की हुई, तो उसके अंतर्गत यदि इस कोटे से आपका सिलेक्शन हुआ है तो आपके पास उत्कृष्ट खिलाड़ी का जो प्रमाण पत्र है वो होना जरूरी है। यदि आवेदक का चयन भूतपूर्व सैनिक के कारण हुआ है तो भूतपूर्व सैनिक होने का प्रमाण पत्र आपके पास होना चाहिए, जैसे पीपीओ ऑर्डर की कॉपी सहित। पॉइंट नंबर आठ में कहा गया यदि आवेदक का चयन निःशक्तजन के रूप में हुआ है तो निःशक्तजन होने का प्रमाण पत्र जिसमें आवेदक 40 प्रतिशत एक पैर से विकलांग दिव्यांग हो। आगे कहा गया एक पैर से विकलांग व्यक्ति के अतिरिक्त दिव्यांग को पटवारी पद की पात्रता में अनुमति नहीं होगी। फिर देखिए आगे इसमें क्या कहा गया है पॉइंट नंबर नाइन में, पॉइंट नंबर नाइन में इसमें कहा गया है यदि आवेदक विवाहित है तो विवाह का प्रमाण पत्र की प्रति भी साथ में होनी चाहिए। पॉइंट नंबर दस में कहा गया विधवा या परित्यक्ता होने संबंधी दस्तावेज होने चाहिए, विधवा पति का विधवा पति का मृत्यु प्रमाण पत्र, परित्यक्ता प्रमाण पत्र जो सक्षम न्यायालय द्वारा जारी किया हुआ होना चाहिए। विधवा होने की स्थिति में पूर्व का विवाह प्रमाण पत्र भी प्रस्तुत है वो करना आपको होगा। पॉइंट नंबर ग्यारह में कहा यदि आवेदक का चयन अनुसूचित क्षेत्र में यानी कि टीएसपी एरिया से हुआ है आपका, तो अनुसूचित क्षेत्र में निवासी होने का विशेष मूल निवास प्रमाण पत्र भी आपके पास होना चाहिए। परित्यक्ता महिला का पुनः विवाह नहीं करने का शपथ पत्र प्रस्तुत करना होगा। तो ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दौरान आपके पास महत्वपूर्ण दस्तावेज के तौर पे आपको आप साथ में लेके जाने पड़ेंगे। बात करें तो आगे पॉइंट नंबर तेरह में कहा गया है आवेदक की दिनांक एक छः दो हज़ार दो के पूर्व एवं बाद में दो से अधिक संतान न होने का मूल शपथ पत्र की प्रति आपके पास होनी चाहिए। यदि आवेदक की आयु दो से अधिक संतान होने पर आवेदक नियुक्ति का पात्र नहीं होगा। अभ्यर्थी के नाम, उपनाम, विवाह संबंधी तथा धूम्रपान एवं गुटखा सेवन न करने के संबंध में वचनबद्धता यानी कि अंडरटेकिंग जिला आवंटित होने पर संबंधित जिला कलेक्टरों के माध्यम से किया जाएगा। फिर आगे देखिए इसमें लिखा है अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति अर्थात एससी या एसटी या ओबीसी का या का यानी कि जिसमें लिख रहा है एमबीसी या ईडब्ल्यूएस का प्रमाण पत्र जो का प्रमाण पत्र जो किसी सक्षम अधिकारी द्वारा जारी किया हुआ होना चाहिए, यानी कि जिस भी कैटेगरी से आप किसके अंतर्गत बिलोंग करते हो आपके पास इसका जो सर्टिफिकेट है वो होना चाहिए। फिर देखिए पॉइंट नंबर 16 में कहा गया है अन्य पिछड़ा वर्ग का प्रमाण पत्र राज्य सरकार द्वारा निर्धारित प्रपत्र पर होना चाहिए एवं नियमानुसार सक्षम अधिकारी द्वारा यह प्रमाणित किया गया हो कि अपवर्जन का नियम इस इन पर लागू नहीं होता, अर्थात अनुसूचित में वर्णित व्यक्ति क्रीमी लेयर का नहीं है, अतः उक्त तथ्य सक्षम प्राधिकारी द्वारा काटा हुआ नहीं होना चाहिए। और डिजिटल हस्ताक्षर वाला प्रमाण पत्र तीन वर्ष के लिए मान्य एवं हस्तलिखित प्रमाण पत्र एक वर्ष के लिए मान्य होगा। फिर देखिए अगला पॉइंट नंबर सत्रह में बताया गया अन्य पिछड़ा वर्ग का प्रमाण पत्र पिता की आय के आधार पर जारी किया हुआ होना चाहिए। विवाहित महिला आवेदक के मामले में यदि पति के नाम एवं पति की आय के आधार पर जारी किया हुआ तो प्रमाण पत्र मान्य नहीं होगा। अभ्यर्थी अपने पिता की आय के आधार पर पिता के नाम के साथ जारी प्रमाण पत्र जो सक्षम अधिकारी द्वारा जारी किया हुआ वो प्रस्तुत करें तो ही ये मान्य किया जाएगा। फिर देखिए पॉइंट नंबर अठारह में कहा गया इसके अंतर्गत पासपोर्ट साइज के नवीनतम दो रंगीन फोटो, कंप्यूटर दक्षता यानी कि कंप्यूटर की एफिशिएंसी की बात करें तो इसके संबंध में आपके पास R S C I T या इसके समकक्ष, यानी कि आपने आ, जो R S C I T computer course कर रहा है या उसके समकक्ष समानार्थी कोई अन्य कोर्स जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर की विज्ञप्ति में वर्णित है वही मान्य होगा। चरित्र संबंध प्रमाण पत्र हेतु अटेस्टेड फॉर्म विस्तृत आवेदन पत्र में संलग्न है जो कि जिला आवंटित होने पर संबंधित जिला कलेक्टर द्वारा भरवाया जाएगा। सभी वर्ग के से अभ्यर्थी जिनके परिवार की वार्षिक जो आय है वो ढाई लाख रुपए से कम है तथा उन्हें परीक्षा शुल्क दो सौ पचास रुपये ही जमा करवाए, ऐसे अभ्यर्थी अपने परिवार की वार्षिक आय यानी कि ढाई लाख रुपए से कम आय होने का सक्षम प्राधिकारी द्वारा जो प्रमाण पत्र है वो पात्रता की जांच दस्तावेज के सत्यापन के समय आवश्यक रूप से साथ लेकर जावें। यानी कि आपका आय प्रमाण पत्र यदि आपने ढाई सौ रुपये का लाभ उठाया है, इस लाभ का उठाने का जो आधार था वो ये आपने रखा था कि आपकी आय है वो ढाई लाख रुपए से कम है, तो आपको ये इसका जो आय प्रमाण पत्र है वो साथ में लेके जाना पड़ेगा। पॉइंट नंबर बाईस में कहा गया है कोरोना यानी कि कोविड नाइन्टीन महामारी के मद्देनजर उक्त दस्तावेज सत्यापन कार्यक्रम में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थी कोरोना के संबंध में निर्धारित मापदंड के अनुसार दस्तावेज सत्यापन दिनांक से बहत्तर घंटे पूर्व तक की जो कोरोना की जांच रिपोर्ट है वो भी आपको साथ में लेके जानी पड़ेगी, इस बात का भी आप अवश्य रूप से ध्यान रखें। कोविड जांच की जो आपकी रिपोर्ट है बहत्तर घंटे पहले की आपके पास होनी चाहिए। कुछ निर्देश दिए गए, इसको भी आपके लिए जान लेना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि आपकी इससे सारे डाउट अच्छे से क्लियर होने वाले हैं। तो इसमें कहा गया पात्रता की जांच हेतु उपस्थित होने वाले होते समय निम्न बातों का विशेष रूप से ध्यान रखा जावे। कौन सी बातें ये? इसमें देर का विस्तृत आवेदन भरने से पूर्व चयन बोर्ड की वेबसाइट यानी कि कर्मचारी चयन बोर्ड की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे आ, पर अंतिम चयन हेतु विस्तृत आवेदन सह परिनिरीक्षा प्रपत्र यानी कि ये आपको कहाँ से लेना है, इसमें देखा है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की तो आपको ऑफिशियल वेबसाइट ओपन करनी है। ओपन करने के बाद में एक साइड में आपको चार पांच ऑप्शन दिख जाएंगे, वहाँ पे एक ऑप्शन लिखा होगा कैंडिडेट कॉर्नर। कैंडिडेट कॉर्नर को आप क्लिक करोगे तो वहाँ पे आपको ये ऑप्शन दिखेगा डिटेल्ड स्क्रूटिनी फॉर्म। तो ये आपको इसमें ओपन करने के बाद में यहाँ देर का भरने तो आवेदक के लिए आवश्यक दिशा निर्देश वहाँ पे आपको सब मिल जाएंगे। एवं सीधी भर्ती पटवार भर्ती की जो अधिसूचना थी वो 17 जनवरी 2020 को जारी विज्ञप्ति के अनुसार उसको भी आप जो पुरानी विज्ञप्ति जब भर्ती निकाली गई थी उसके लिए जो official notification जारी किया गया था उसको भी आप एक बार निकाल के अच्छे से रीड कर लें ताकि प्रत्येक बिंदु की अच्छे से आप क्लियर हो सके। और आप आवेदन की यानी कि जो भी आप आवेदन प्रपत्र भरोगे उसकी आपके पास दो अलग अलग कॉपियां होनी चाहिए। विस्तृत आवेदन की फोटो प्रति स्वीकार है वो नहीं की जाएगी, यानी कि जो नकल थी वो आपको वो मूल कॉपी जो थी आपके वो ही आप साथ में लेके जाएं, उसकी दो अलग अलग प्रतियां ले लेवें। शैक्षणिक योग्यता, आयु, जाति, आचरण यानी कि आपका व्यवहार, विवाह, खेल, राष्ट्रीयता, कंप्यूटर दक्षता के मूल प्रमाण पत्र एवं दस्तावेज समय का पहचान पत्र आवश्यक रूप से साथ लेके जावें, यानी कि सब की सब मूल कॉपियां तो ही, मूल कॉपी तो आपको लेके जानी ही है जरूरी आवश्यक रूप से। फिर देखिए इसमें कहा गया सीधी भर्ती पटवार प्रतियोगी परीक्षा 2021 का ऑनलाइन आवेदन पत्र की जो हार्ड कॉपी है उसकी भी दो प्रतियां, यानी कि जो आपने फॉर्म अप्लाई किया था उसके समय आपने एक हार्ड कॉपी निकलवा के अपने पास रखी थी तो वो कॉपी लेके जाएं, उसकी दो प्रतियां यानी कि फोटो कॉपी भी साथ लेके जावें। फिर आगे इसमें दे रखा है सीधी भर्ती पटवार प्रतियोगी परीक्षा 2021 की परीक्षा का प्रवेश पत्र जिस पर हाल का फोटो चस्पा किया हुआ हो कि एक प्रति भी साथ में लेके, हाल यानी कि नवीनतम फोटो आपके पास चिपकाई हुई होनी चाहिए। देखिए पॉइंट नंबर सिक्स में कहा गया है विस्तृत आवेदन पत्र के साथ प्रमाण पत्रों एवं दस्तावेजों की समय द्वारा प्रमाणित प्रति संलग्न करें, यानी कि साथ में अटैच करके लेके जानी है। अभ्यर्थी विस्तृत आवेदन की एक प्रति के साथ सौ रुपये का पोस्टल ऑर्डर सचिव राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के नाम से जो जयपुर भुगतान योग्य हो संलग्न करें, ये भी आपको साथ में अटैच करके लेके जाना है। और फिर इसमें देखा अंतिम चयन हेतु विस्तृत आवेदन, इस पर ऑलरेडी अपने चर्चा कर चुके हैं, तो ये जो प्रारूप का प्रपत्र आप निकाल के एक बार इसको भी अच्छे से क्लियर कर लें ताकि संपूर्ण जानकारी या संपूर्ण बातें आपके या डाउट है वो अच्छे से क्लियर हो सके। तो ये निकालने का जो जो प्रारूप है हमने ऑलरेडी बता दिया कि कर्मचारी चयन बोर्ड के ऑफिशियल साइट पे जाना है, कैंडिडेट कॉर्नर को ओपन करना है, उसके बाद डिटेल सिक्योरिटी फॉर्म ओपन करना है, तो वो सब आपको मिल जाएगा। यदि आवेदक अनुसूचित क्षेत्र में निवास है करता है और वहाँ का लाभ लेना चाहता है तो अनुसूचित क्षेत्र का होने का विशेष मूल निवास प्रमाण पत्र प्रस्तुत करना होगा। तो ये भी इस पर भी ऑलरेडी अपने चर्चा कर चुके हैं। तो ये डॉक्यूमेंट के बारे में और आपको कौन कौन सी आ, किस प्रकार से आवेदन पत्र या उसकी कॉपियाँ, फोटो वगैरह जितनी भी जानकारियाँ हैं उस पर ऑलरेडी अपने चर्चा कर चुके हैं। पूरी ऑफिशियल नोटिफिकेशन की pdf कॉपी भी हम आपको टेलीग्राम ग्रुप पर उपलब्ध करवा देंगे, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तो देखिए इसमें कहा गया है राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर द्वारा सीधी भर्ती पटवार प्रतियोगी परीक्षा 2021 परीक्षा का आयोजन है वो 23/10/2021 यानी कि 23-24 अक्टूबर को किया गया था। उसके बाद में 25 जनवरी 2022 को इसका रिजल्ट है वो घोषित किया गया तो और अस्थायी तौर पे अर्थात प्रोविजनल रूप से गैर अनुसूचित क्षेत्र के 9700 यानी कि उनहत्तर अभ्यर्थियों को नौ हज़ार सात सौ उनहत्तर अभ्यर्थी जो नॉन टीएसपी से और टीएसपी की बात करें तो 1570 कुल मिला के बात करें तो ग्यारह हज़ार तीन सौ उनचालीस अभ्यर्थियों को इसमें अस्थायी तौर पर सफल घोषित किया गया है। तो जिसकी पात्रता की मूल जांच मूल दस्तावेजों की की जानी है। साथ ही सफल घोषित अभ्यर्थियों से विस्तृत आवेदन प्रतियां यानी कि दो प्रतियों में लिया जाना है। अतः सीधी भर्ती पटवार प्रतियोगी परीक्षा 2021 में अस्थायी प्रोविजनल रूप से सफल घोषित अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि वे निम्नानुसार अपने रोल नंबर के सामने अंकित दिनांक को प्रातः साढ़े दस बजे से शाम पाँच बजे तक राजस्व मंडल राजस्थान टोडरमल मार्ग सिविल लाइन अजमेर में दस्तावेज सत्यापन हेतु व्यक्तिगत रूप से ये पूरा एड्रेस दे रखा है, यहाँ पे आपको प्रेजेंट होना है, उपस्थित होना है। और आवेदन पत्र व ऑनलाइन आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी दो प्रतियों में मूल दस्तावेजों के साथ में आपको उपस्थित होना है। यानी कि जो आपकी हार्ड कॉपी आवेदन के समय है उसके बाद में जो भी डॉक्यूमेंट है उसकी मूल कॉपी सब आपको डॉक्यूमेंट वगैरह लेके और उपस्थित होना है। और यहाँ पे देखिए ये रोल नंबर दे रखे हैं, तो जिस भी अभ्यर्थी का रोल नंबर जिस भी दिनांक को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाना है आपको उस दिनांक को वहाँ पे राजस्व मंडल कार्यालय में पहुँचना है। तो ये सब रोल नंबर है, आ, सबके रोल नंबर दे रखे हैं। जिस भी दिनांक का आपके अलग अलग पारियों में ये सबका 22 फरवरी मंगलवार को, तो ये अलग अलग पूरा शेड्यूल जारी किए रखा है, तो इसको भी आप अच्छे से चेक कर लें। ये पूरा pdf आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप chiniya Classes पर मिल जाएगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो वहाँ से आप उसको ज्वाइन करके पूरा pdf अच्छे से एक बार और क्लियर कर लें। और इसके अलावा आप टेलीग्राम को टेलीग्राम पर जाइए, सर्च कीजिए chiniya Classes, तो वहाँ से भी अच्छे से आप ज्वाइन करके ये प्राप्त कर सकते हो। तो ये जिस भी जहाँ पे भी आपका रोल नंबर है और जिस भी दिनांक को है तो आपको उस दिनांक को आ, इसमें बताए गए टाइम के अनुसार आपको राजस्व मंडल कार्यालय पे जितने भी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित डॉक्यूमेंट बता रखे हैं सबको आपको लेके वहाँ पे पहुँच जाना है। तो करता हूँ हमारे द्वारा दी गई संपूर्ण जानकारी आपको अच्छे से क्लियर हुई होगी। वीडियो को लाइक कर दें, अधिक से अधिक शेयर कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, हमसे जुड़े रहें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी और नवीनतम अपडेट चैनल के माध्यम से समय समय पर उपलब्ध होती रहे। तो मिलेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक धन्यवाद।